तो बिना किए बकवास करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर अच्छा लगे तो करिए लाइक और चैनल पर नए हैं तो करिए सब्सक्राइब। हमने इस वीडियो में Bihar board 2021 में आने वाले क्वेश्चनों से आवर्त सारणी से सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किया है। पहला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी को किस क्रम में सजाया गया है? तो इसका आंसर होगा, आधुनिक आवर्त सारणी को परमाणु संख्या के क्रम में सजाया गया है। अगला क्वेश्चन है, बाएँ से दाएँ जाने पर तत्वों के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो इसका आंसर होगा कि बाएँ से दाएँ जाते हैं तो तत्वों का आकार जो होता है वह घटता जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जो तत्व के नाभिक में प्रोटॉन है और उसके कक्षक में जो इलेक्ट्रॉन है उनके बीच लगने वाले बल के कारण जब बाएँ से दाएँ जाते हैं तो परमाणु का संख्या बढ़ता जाता है, यानी कि इलेक्ट्रॉनों का संख्या भी बढ़ता है, जिससे कि उसके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में लगने वाला बल अधिक होने लगता है और उसका आकार भी क्या होने लगता है, घटने लगता है। अगला सवाल है, ऊपर से नीचे आने पर तत्वों के आयनन ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? जब ऊपर से नीचे आते हैं तो तत्वों का आयनन ऊर्जा क्या होता है, घटते जाता है। ऐसा क्यों होता है? जब ऊपर से नीचे आएँगे तो परमाणु का जो आकार होता है वो बढ़ते जाता है और इलेक्ट्रॉन और उनके नाभिक के बीच की दूरी बढ़ती जाती है, जिससे कि उनके बीच में लगने वाला बल कम हो जाता है और बाह्यतम इलेक्ट्रॉन को त्यागने में यानी कि निकालने में कम ऊर्जा लगता है, यानी कि आयनन ऊर्जा घटते जाता है। चौथा सवाल है, बाएँ से दाएँ जाने पर तत्वों के धातुई गुण में क्या परिवर्तन होता है? तो बाएँ से दाएँ जाते हैं तो तत्वों का जो धात्विक गुण है वो क्या होता है, घटते जाता है। ऐसा क्यों? धात्विक गुण क्या होता है कि जब इलेक्ट्रॉन त्यागता है तब धात्विक गुण बनता है। तो जो जितना जल्दी इलेक्ट्रॉन त्यागेगा वह उतना ही अच्छा धातु होता है। तो जिसके जो एक इलेक्ट्रॉन त्याग करके तुरंत स्टेबल हो जाएगा, यानी कि उसका धात्विक गुण अधिक होगा। जो दो दो इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उसका धात्विक गुण एक वाले से कम, और जो तीन इलेक्ट्रॉन त्यागेगा उसका दो वाले और एक वाले से भी कम, यानी कि जो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन त्याग करके स्टेबल हो जाता है उसका धात्विक गुण अधिक होता है। अगला सवाल है, Na तथा Na प्लस में किसका आकार बड़ा है, यानी कि सोडियम और सोडियम आयन में किसका आकार बड़ा है? तो सोडियम का आकार सोडियम आयन से बड़ा है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि हम देखते हैं कि सोडियम में तीन ऑर्बिट होंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका करेंगे तो दो आठ एक और सोडियम प्लस का करेंगे तो बस दो आठ, यानी कि इसमें ऑर्बिट ही ज़्यादा है, यानी कि उसका आकार भी बड़ा होगा, और इसमें ऑर्बिट ही दो ही है और इस, इसका आकार सोडियम से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगला सवाल है, एम जी तथा एम जी टू प्लस में किसका आकार बड़ा है? सेम उसी प्रकार होगा, से एम जी का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो आठ दो और एम जी टू प्लस का दो आठ, यानी कि उसमें तीन गो कक्षक होगा और इसमें बस दो ही गो, यानी कि उसका आकार बड़ा हो जाएगा एम जी का और एम जी टू प्लस का छोटा।
अगला सवाल है सातवां, आधुनिक आवर्त सारणी किसके द्वारा बनाया गया है? तो हम बता दें कि आधुनिक आवर्त सारणी मोसले के द्वारा बनाया गया है। आधुनिक आवर्त सारणी में उदग्र स्तंभों तथा क्षैतिज रेखा को क्या कहा जाता है? तो उदग्र स्तंभ को क्या कहा जाता है? वर्ग। और क्षैतिज रेखा को क्या कहा जाता है? आवर्त। अगला सवाल है नौवां कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी को किस क्रम में सजाया गया है? मेंडलीफ के आवर्त सारणी को परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया गया है। अगला सवाल है, मोसले के आवर्त सारणी में कुल कितने वर्ग तथा आवर्त उपस्थित हैं? तो मोसले के आवर्त सारणी में कुल 18 वर्ग और आवर्त सात उपस्थित हैं। अगला सवाल है ग्यारह, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ब्लॉक उपस्थित हैं, उनका नाम लिखिए तथा कौन-कौन से ब्लॉक में कैसे कैसे तत्व उपस्थित होते हैं। तो हम देखते हैं कि आधुनिक आवर्त सारणी में कितने कुल ब्लॉक हैं, तो कुल चार ब्लॉक हैं। उनके नाम हैं यस, पी, डी और यफ। यस ब्लॉक के तत्वों को क्या कहते हैं? क्षार धातु। पी ब्लॉक के तत्वों को क्या कह देते हैं? अधातु। डी ब्लॉक के तत्वों को कहते हैं संक्रमण तत्व और यफ ब्लॉक के तत्वों को क्या कहते हैं? अंतः संक्रमण तत्व। अगला सवाल है, कोई तत्व ए है जिसकी संयोजकता प्लस एक तथा कोई दूसरा तत्व बी है जिसकी संयोजकता प्लस तीन है, इनमें से किसका धात्विक गुण अधिक है? तो धात्विक गुण अधिक किस वाले का होगा? जिसकी संयोजकता प्लस एक है उसकी, न कि प्लस तीन वाले की, क्योंकि वह जो जितना जल्दी इलेक्ट्रॉन त्याग करके स्टेबल हो जाएगा वह उतना जल्दी धातु बन जाएगा। और पीछे वाले क्वेश्चन के अनुसार हम जैसे बताए हैं तो प्लस एक वाले का धात्विक गुण क्या होगा? अधिक होगा। अगला सवाल है तेरह, हैलोजन ग्रुप के तत्वों को किस वर्ग में रखा गया है? हैलोजन ग्रुप के तत्वों को वर्ग सत्रह में रखा गया है। अगला सवाल है, नोबेल गैसों को किस वर्ग में रखा गया है तथा इस वर्ग को और किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा, नोबेल गैसों को वर्ग अठारह में रखा गया है और वर्ग अठारह को शून्य वर्ग या जीरो वर्ग के नाम से भी जाना जाता है। अगला सवाल है, बाएँ से दाएँ जाने पर विद्युत ऋणात्मकता गुण में क्या परिवर्तन आता है? तो बाएँ से दब जब दाएँ जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता गुण होता है वो क्या होता है हमारा? बढ़ते जाता है। अगला सवाल है लास्ट, बाएँ से दाएँ जाने पर विद्युत धनात्मक गुण में क्या परिवर्तन होता है? तो जब बाएँ से दाएँ जाते हैं तो विद्युत धनात्मक गुण जो होता है वह घटते जाता है। बस आज के लिए बस इतना ही। और यदि आपको आगे बोर्ड में आने वाले कोई भी टॉपिक से डाउट हो, मैथ, फिजिक्स या केमिस्ट्री कोई भी, तो आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।